नमस्कार। इससे पहले मैं Pablo Neruda के लाइफ का एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन और उनकी poem If You Forget Me upload कर चुकी हूँ। आज के इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि डेट ऑफ बर्थ हमेशा इंपॉर्टेंट रहती है ऑथर की, तो यहाँ पहला क्वेश्चन यही है, in which year was Neruda born? तो वो 1904 में पैदा हुए थे। Next question, which book of Neruda was inspired by his time as a diplomat in Asia? तो कौन सी किताब थी जब वो उन्होंने एशिया में डिप्लोमेट रहते हुए जिसकी इंस्पिरेशन उनको मिली, प्रेरणा मिली, तो इसका जवाब रेजिडेंस ऑन अर्थ है। फिर next question, Neruda is famous for specially which forms of poetry? तो किस फॉर्म ऑफ पोइट्री के लिए नेरुदा जाने जाते हैं, प्रसिद्ध हैं, तो ओड्स के लिए फेमस हैं। फिर question number four, how old was Neruda when he published his first collection? तो 19 साल की उम्र में उन्होंने पहला कलेक्शन अपना प्रकाशित किया। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, what country was Neruda from? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो नेरुदा चिली के रहने वाले थे, चिली से थे। फिर what was Neruda's real first name? तो उनका जो रियल नेम है वो मैंने शुरू में ही आपको लिख दिया था और मैंने आपसे कहा था कि इसको नोट कर लीजिएगा, है ना, तो वो नेम नोट कर लीजिए। और यहाँ जो ऑप्शंस हैं इनमें रिकार्डो है, हालाँकि उनका जो स्टार्टिंग है नेम की वो नेफ्ताली से होती है ना, तो नेफ्ताली और उसके बाद रिकार्डो, लेकिन यहाँ नेफ्ताली तो दिया ही नहीं रखा। फिर what was Neruda's political leanings, यानी राजनीतिक रूप से उनका झुकाव किस ओर था, तो उनका झुकाव कम्युनिज्म की ओर था। तो यहाँ जो ऑप्शन है उनमें कम्युनिस्ट सही जवाब है। फिर देखिए, when did Neruda win the Nobel Prize? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नोबेल प्राइज नेरुदा को कब मिला, तो इसका जवाब 1971 है। फिर देखिए, how many stanzas does the poem If You Forget Me have? If You Forget Me poem में कितने स्टेंजाज हैं, तो बुक में तो डी दे रखा है, लेकिन सिक्स स्टेंजाज ही हैं, सेवन नहीं है। फिर देखिए, whom was the poem If You Forget Me dedicated to? ये कविता नेरुदा की मिस्ट्रेस मैटिल्डे उरुशिया को डेडिकेटेड है, है ना, तो बी सही जवाब होगा। फिर If You Forget Me has been taken from the poetic collection, ये जो पोएम है कौन से पोएटिक कलेक्शन से ली गई है, तो नेट पे जब हम देखते हैं तो अलग-अलग दो जवाब मिलते हैं और बुक्स में भी हम देखते हैं, कई पब्लिकेशंस की बुक्स आई हैं मेरे पास, तो दो अलग-अलग जवाब मिलते हैं, लेकिन अच्छी किस्मत हमारी ये है कि जो ऑप्शंस हैं दोनों जगह वो अलग अलग भी हैं। तो यहाँ जो ऑप्शंस दिए हैं इनमें twenty love poems and a song of despair ये जो कलेक्शन है यहाँ से ली गई है। अभी मैं दूसरी बुक के भी आपको mcqs दिखाऊँगी तो वहाँ जो ऑप्शंस हैं वो अलग हैं। और मैंने कंफर्म करने की कोशिश की नेट पे तो नेट पे भी अलग अलग जगह अलग अलग जवाब मिल रहे हैं। कहीं ये twenty love poems and a song of despair मिल रहा है और कहीं अभी जो दिखाऊँगी आपको वो जवाब मिल रहा है। तो आप उम्मीद करिए कि आपके लिए भी ये दोनों जवाब एक ही क्वेश्चन में ना आए। ये एक और बुक है, इसमें देखिए who is not publish translator of Neruda Neruda के बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि वो स्पेनिश लैंग्वेज में लिखते हैं और तो उनके सारे वर्क्स ट्रांसलेटेड हैं। और इनमें से कौन सा ट्रांसलेटर ऐसा नहीं है जो कि पब्लिश्ड है तो ग्रेगरी रबासू है। Which is the first line of love sonnet ये uh, एक सोनेट सीक्वेंस में सोनेट नंबर सेवनटीन है Pablo Neruda की। तो हालाँकि आपसे ये सवाल तो नहीं पूछा जाना चाहिए। तो सोनेट नंबर सेवनटीन का पहली लाइन है I don't love you as if you were a rose of salt topaz फिर देखिए which books were inspired by Neruda's time as a diplomat in Asia तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये पिछली वाली बुक में भी था रेजिडेंस ऑन अर्थ फिर next question which poem contains the line love is so short forgetting is so long तो ये उनकी एक पोएम है tonight I can write वहाँ से ली गई है लाइन नेक्स्ट क्वेश्चन ये पहले भी आया था और इसलिए इंपॉर्टेंट भी है। Neruda is famous for which of the following poetic form तो किस प्रकार की पोइटिक फॉर्म के लिए जाने जाते हैं? वो अपनी ओड्स के लिए जाने जाते हैं। How old was Neruda when he publish his first collection तो 19 साल की उम्र में प्रकाशित किया था, पहले ही पढ़ चुके हैं आप। Which writer was a friend of Neruda तो इनमें से जो ऑप्शंस हैं फ्रेडरिको गार्सिया लोरका ये नेरुडा के फ्रेंड थे। Which best describes the tone of the poem if you forget me तो if you forget me poem की टोन क्या है? लव एंड लॉस्ट फिर in what year Pablo Neruda was born बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बार बार रिपीट भी हो रहा है और मैं आपको बोलती हूँ कि date of birth date of death दोनों ही इंपॉर्टेंट होती हैं। 1904 में वो पैदा हुए थे। Neruda belongs to which country ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चिली में पैदा हुए थे, पहले भी आ चुका है। Which of the following is the most significant and recurring theme of Neruda's work तो नेरुडा की रचनाओं में जो सबसे ज़्यादा बार बार रिपीट होती है थीम वो नेचर है, प्रकृति है।
वर्ड्सवर्थ की भी जो थीम है वो नेचर रहती है। What was Neruda's real first name तो यहाँ भी रिकार्डो दे रखा है रियल फ़र्स्ट नेम उनका। Which is a consistent theme of Neruda's love poetry तो नेरुडा की लव पोइट्री की जो लगातार थीम रहती है the dissolution of individual identities यानी जो हमारी व्यक्तिगत पहचान है वो डिसॉल्व हो जाती है। जब हम किसी के प्रेम में होते हैं, हम किसी के हो जाते हैं, हमारी अपनी खुद की कोई पहचान नहीं रहती। In which year Neruda die तो नेरुडा की मृत्यु आप पहले ही नोट कर चुके हैं, उन्नीस सौ तिहत्तर में उनकी मृत्यु हुई और बहुत इंपॉर्टेंट है ये सवाल। Which type of poetry did Neruda initially become known for तो इस शुरुआत में वो लव पोइम्स के लिए नोन मतलब प्रसिद्ध हुए थे, जाने जाते थे। फिर which best summarises Neruda's political leanings तो ये आप देख चुके हैं। अच्छा लेफ्टिस्ट uh, मैंने आपको कहा था ना कि हम जो कम्युनिस्ट होते हैं वो वामपंथी अक्सर होते हैं, है ना? तो लेफ्टिस्ट uh, वो मतलब कम्युनिस्ट और लेफ्टिस्ट दोनों ही जवाब सही हैं। पिछली वाली बुक में इसका जवाब कम्युनिस्ट दे रखा था और यहाँ लेफ्टिस्ट दे रखा है तो आप परेशान मत होइएगा। जो मार्क्सवादी होते हैं वो वामपंथी होते हैं और जो राष्ट्रवादी होते हैं वो राइटिस्ट कहलाते हैं, यानी दक्षिणपंथी कहलाते हैं वो। फिर देखिए which best describes Neruda's style throughout his work तो उनकी स्टाइल अपने रचनाओं में कैसी है? Vivid and engaged with sensory reality है ना? बड़ी सजीव है और उसमें जो हमारी इंद्रियाँ हैं, उसके थ्रू हम जो परसीव करते हैं चीज़ों को, वो वहाँ दिखाई देती हैं। फिर when did Pablo Neruda win the Nobel Prize bar bar repeat हो रहा, बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ इकहत्तर में उनको नोबेल प्राइज मिला। फिर where was Pablo Neruda born तो पराल जगह है चिली में, वहाँ वो पैदा हुए थे। फिर देखिए what was the original name of Pablo Neruda important question है और मैंने शुरू में ही आपके लिए लिख दिया था। नेफ्टाली रिकार्डो रेस बोसोआल्टो फिर when was the poem If You Forget Me written by Pablo Neruda तो उन्नीस सौ बावन में ये लिखी गई। फिर in poem the poem If You Forget Me divided into तो यहाँ सही जवाब दे रखा है सिक्स स्टेंजाज दो, दूसरी बुक में सेवन दे रखे थे, जो मैंने काट के सही भी कर दिया था फिर। Who did Pablo Neruda write If You Forget Me for किसके लिए लिखी है ये पोएम तो मैटिल्डे उरुशिया के लिए लिखी है। What imagery is used in the poem If You Forget Me तो जो इमेजरी यूज़ की है, आपने पढ़ी ही है मेरे साथ crystal moon red branch slow autumn ये इमेजेस वहाँ पर यूज़ हुई थी। शुरुआत में ही, पहले ही स्टेंजा में आ गई थी। फिर what kind of poem is If You Forget Me तो इफ़ यू फॉरगेट मी किस प्रकार की पोएम है? ये फ्री वर्स में लिखी गई है। कोई राइम स्कीम तो थी नहीं, आपने पिछले वीडियो में मेरे साथ पढ़ी थी तो ये फ्री वर्स में है। बिना राइम स्कीम की तो ब्लैंक वर्स भी होती है ना, उस ब्लैंक वर्स में भी राइम स्कीम नहीं होती, लेकिन उसमें कम से कम एक मीटर होता है ना, आयम्बिक पेंटामीटर जिसको कहते हैं, उसमें पाँच आयम्ब होते हैं। पहला सिलेबल अनस्ट्रेस्ड और दूसरा स्ट्रेस जब होता है तो वो पेयर क्या कहलाता है? I am कहलाता है। और वैसे पाँच पेयर जब एक लाइन में होते हैं तो वो आयम्बिक पेंटामीटर लाइन होती है और उसको ब्लैंक वर्स कहते हैं, जो कि यहाँ पर दी भी गई है ना? तो ब्लैंक वर्स में भी राइम स्कीम नहीं होती, लेकिन मीटर होता है। लेकिन फ्री वर्स में ना राइम होती है और ना मीटर होता है तो ये फ्री वर्स में है पोएम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए what is the tone of the poem If You Forget Me तो इफ़ यू फॉरगेट मी की टोन क्या है? वार्निंग एंड सिंसियर लव तो प्रेम तो उसका सिंसियर है, लेकिन वो एक वार्निंग भी देता है, चेतावनी भी देता है अपनी महबूबा को कि अगर तुम मुझे भूल जाओगी तो मैं भी तुम्हें भूल जाऊँगा, है ना? ऐसा नहीं है कि तुम मुझे भूल जाओगी तो मैं पागल हो जाऊँगा, मैं मर जाऊँगा। वार्निंग तो वो भी होती है कि भाई मैं पागल हो जाऊँगा, मैं अपनी जान दे दूँगा, मैं मर जाऊँगा। और आजकल तो <laughs> एक और नई वार्निंग देते हैं लोग, एसिड फेंक दूँगा तेरे ऊपर, मार डालूँगा, प्रेमिका को ही मारने की धमकी दे देते हैं, तब तो फिर बिल्कुल ही आपके पास नहीं आएगी, इसलिए ऐसी धमकी तो दे, देना ही मत कभी। वैसे आ, मेरी एडवाइस ये है, <laughs> मैं क्या एडवाइस दे रही हूँ बच्चों को कि आप जिस चीज़ के पीछे जितना भागते हैं वो चीज़ आपसे उतनी दूर भागेगी, है ना। खासकर जो लव अफेयर्स होते हैं, किसी लड़की के पीछे आप ज़्यादा मत भागो वरना वो आपसे दूर भागेगी, है ना। थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करके रखो तो ही वो आपके पास आएगी। <laughs> खैर, तो इसमें तो वार्निंग वो अलग तरीके की देता है। Next, quote the example of metaphor from the given options of the poem If You Forget Me. तो उसमें विंड ऑफ बैनर्स एक मेटाफर दिया गया है। फिर quote the example of alliteration from the following options. तो एलिट्रेशन का एग्जाम्पल है इफ लिटिल बाय लिटिल। फिर देखिए quote the example of personification from the following options. तो पर्सोनिफिकेशन का example climbs up to your lips to seek me. ये रोज़ के लिए आया था कि अगर एक रोज़ तुम्हारे होठों तक चढ़ता है मुझे ढूँढने के लिए, तो जो क्लाइंब करने के लिए पैर, हाथ पैर चाहिए होता है ना चढ़ने के लिए। अब रोज़ तो भाई कोई लिविंग थिंग तो है नहीं, हालाँकि बोलते हैं वैज्ञानिक कि पेड़ पौधे फूल इनमें भी जान होती है, लेकिन उस टाइप से नहीं कि वो चढ़ सके खुद कहीं। तो ये पर्सोनिफिकेशन का एग्जाम्पल है। If you the poem If You Forget Me occurred in Neruda's collection. अच्छा, ये वो वाला कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, मैंने पिछली बुक में भी आपको बताया था कि मैंने इस क्वेश्चन को कई जगह से कंफर्म करने की कोशिश की तो आधे जगहों पर मुझे वो जो ऑप्शन वहाँ दे रखा था ट्वेंटी लव पोइम्स वो वाला ऑप्शन था, और आधी जगह पर ये वाला ऑप्शन था द कैप्टेन्स वर्स। लेकिन ये अच्छी बात है कि जब कैप्टेन्स वर्स ऑप्शंस में दे रखा होता है तो वो ट्वेंटी लव पोइम्स वाला ऑप्शन नहीं दे रखा होता। तो दोनों को ही आप नोट कर लीजिए। अब हम क्या करें, सारे बुक्स जो पब्लिशर्स हैं वो भी इंटरनेट का सहारा लेते हैं, हमें भी कुछ कंफर्म करना होता है तो हम भी इंटरनेट का सहारा लेते हैं। अब इंटरनेट पे भी इतना कन्फ्यूज़न है तो क्या ही कर सकते हैं। तो दोनों को आप अपने दिमाग में रखिए और दोनों एक साथ नहीं आएँगे, ये ऐसी मेरी उम्मीद है। तो दोनों में से जो भी आपको दिखे वो आप मार्क कर दीजिएगा। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है अपने आप में, है ना, तो इसलिए आपको दोनों को ही नोट करके रखना है ऑप्शंस को। <clears throat> ठीक है, ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।